हेलो गाइज मैं नितिश कुमार पजापति आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अपना युट्वी चैनल एल्पिन टेक्निकल ऑनलाइन पर यह हमारा मेकैनिकल शीक्ष सेमेस्टर का चौथा प्रस्ण है जो की VVI है तीन प्रस्ण हमने और रेड़ी करा दिया है काईजेन दूसरा हमने कराया था वाटी जेवी सी एनलाइसिस एंड तीसरा हमने करा दिया है कि फोर्टेन प्रिस्पल ऑफ हैंड्री फोयर यह हमारा आरेसी से है वहाट इस रेफ्रिडांट एंड इस क्लासिफिकेशन आरेसी सब्जेक्ट से है जो की बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रस्ण है आने के चांसे इसके भी वंते हैं इस वर्स तो हम पहले या आप लोग बट बस ध्यान से सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा तो कहता आवाटिज रेफ्रिजरांटक्रेफिडांट क्या है तो रेफ्रिजरांट क्या होता है रेफ्रीजरांट एकrare वर्किंग होता है एक फलूड होता है जो कि क्या करता है बोडी से हीट को abstract करता है यानि निकालता है तो बोडी से हीट को abstract करता है किसके मदद से तो evaporator and condenser की मदद से इतना ही आपको represent में लिखना है तो represent क्या है पहला point लिखेंगे कि represent एक working fluid है जो कि बोडी से हीट को abstract करता है या reject करता है किसके द्वारा through evaporator and condition के द्वारा तो यही हम लोग लिख देंगे इसके definition part में तो क्या वही चीज यहां पर लिखा हुआ है कि represent is a working fluid which जो abstract the heat from body जो body से heat को abstract करता है and reject heat heat through evaporator and condenser and heat को reject करता है कि इसके द्वारा तो evaporator and condenser के द्वारा कि इतना आपको represent में लिख देना है बड़ा ही असान डिफिनिशन है अब क्या कह रहा था प्रसन में कि इसके classification को क्लासिफाय करें इसके classification को क्लासिफाय करें तो अब हम इसका classification देखते हैं इसमें मेंली जो हमारा रेफ्रीजरांट होता है वह तू टैप्स में classify किया गया है बहला प्राइंबरी रेफ्रीजांट और दूसरा secondary रेफ्रीजांट तो यहां से हम लोग क्या लिख देंगे रेफ्रीजांट is classified into two टाइपस classify into two types तो यहां से क्या हो जाईगा primary refrigerator और secondary रफ्रिजन्ट यह हो गया हमारा अब primary रेफ्रिजन्ट किसको कहते हैं तो इसका पहले हम लोग समाज लेते हैं definition क्या होता है primary reflect का primary reflect है जो कि ऐसा type है रेफ्रिजन्ट का जो की refrigeration के process में directly participate करता है किसी की सहायता से नहीं direct क्या करता है refrigeration process में participate करता है यही इसका simple satisfaction है क्या है अब इसको लिखना कैसे है it is such type of refrigerant या क्या है refrigerant का एक type है इतना तो आप लोग सब जानते होंगे इतना लिखने के लिए कि रेफ्रिजरांट एक primary refrigerant एक रेफ्रिजरांट का type है it is such type of refrigerant which जो is directly participating process of refrigeration जो कि refrigeration के process में directly participate करता है उसे हम लोग primary refrigerant करते हैं is called primary refrigerant अब primary refrigerant में इक्जामपल में कुछ लिख देंगे NH3, CO2, ETC तो यह हमारा क्या है primary refrigerant के इक्जामपल अब हम देखेंगे secondary refrigerant secondary refrigerant को देखने से पहले हमें हाँ पर primary refrigerant के टैप्स को जान लेते हैं primary refrigerant के में लिए 4 टैप्स होते हैं जो की आपको दिखाई दे रहा होगा hydro carbon refrigerant पहला पहला क्या है हमारा hydro carbon refrigerant दूसरा है hello carbon refrigerant तीसरा है azeotropes refrigerant and चौथा है in organic refrigerant इसको हम लोग बारी बारी से इसका definition देखें बहुत ही simple definition है same to same एक दूसरे परधारी definition है वस आप कुछ नहीं करना है एक दो सब change करके वही same to same लिख देना है हम आप लोग को ऐसा definition लेकर आए हैं ताकि आपको याद करने में आसानी हो क्योंकि समय बहुत कम बचा है किताबी भासा याद करने में थोड़ा कटनाई होती है इसलिए हमने थोड़ा आसान भासा में आप लोग को यहां से definition तयार करके लाया है तो अब पहला देखेंगे hydrocarbon refrigerant इसको कैसे याद करेंगे hydrocarbon refrigerant फिर दूसरा हमारा 3242 तो ऐसे ही याद हो जागा फिर ageo tropant याद और इं और्गेनिक रット इतना आपको याद रखना है अब इसका definition बारीबारी से देख लेते हैं हम लोग इसका definition बहुत ही simple होता है जैसे hydrocarbon represent है तो हम hydrocarbon represent की इस चीज़ में पर रहे हैं तो primary represent की type है पहला point यह लिख देना है कि it is such type of primary represent या इस परकार भी लिख देना है कि दोज primary represent तो यह क्या होता है कि hydrocarbon represent में क्या होता है कि carbon atom और hydrogen atoms क्या होते है content होते हैं, मिले होते हैं बस इतना ही लिखना है कि दोज primary represent वैसा primary represent which contains carbon atoms and hydrogen atoms जो carbon atom और hydrogen atoms को रखता है तो दोज primary represent which contains carbon atoms and hydrogen atoms तो इसका example में क्या हो गया C2H6 carbon atoms को रखा है और hydrogen atom को रखा है यहाँ पर देख सकते हैं C4H3 इसके अलावा कोई नहीं है तो यह हमारा hydrocarbon represent हो जाएंगे बड़ा ही असान था अप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा या आद भी हो गया होगा अब देखते हैं हमा हलो कारवन रेफ्रिजरांट हैड्रो कारवन रेफ्रिजरांट में क्या था कि कारवन आटम्स और हैड्रोजन आटम्स कॉंटेंट थे इसमें एक आटम्स और आ जाते हैं जिसका नाम है हैलोजन आटम हैलोजन आटम तो दो ज प्राइमरी रेफिजरान, सेम टु सेम पहला definition लिख देना है, बस आपको ये क्या करना है, इंटर करना है बस वाटी सेम हो ही है, definition तो दो ज प्राइमरी रेफिजरान, भीच कॉंटेंड, हेलोजन एटम, कार्वन एटम, एंड हेडोजन एटम ये हमारा तीन एटम्स को क्या करता है कॉंटेन करता है इसका एक्जामपल में लिख देंगे डाई क्लोरो इथीन ये हो गया अब हम लोग तीसरा क्या देखेंगे एजियो ट्रॉप्स रिफिरिजरांट एजियो ट्रॉप्स और भी बड़ा ही आसान डिफिनिशन है इसका कि एजियो ट्रॉप्स क्या है कि दोज प्राईमरी रिफिरांट वैसा प्राईमरी रिफिरांट तो जो दो रिफिरांट के मिक्चर हो वैसा प्राईमरी रिफिरांट जो दो रेफ्रिजरांट के मिक्चर हो तो दो प्राइमिर रेफ्रिजरांट भीची मिक्चर ओफ टू रेफ्रिजरांट तो एक रेफ्रिजरांट हम ले लेते हैं आर वन जी रो आर वन टू दूसरा लेते हैं आर वन फाइव टू ये ले लेते हैं तो ये दोनों को मिक्चर करते हैं, मिलाते हैं, तो क्या बनता है, R500, तो ये हमारा क्या हो गया, एजियो ट्रॉप्स रेफ्रिजरांट हो गया, दो रेफ्रिजरांट के मिक्चर को हम लोग एजियो ट्रॉप्स रेफ्रिजरांट कहते हैं, ये हो गया, अब लास्ट क्या था, इन औरगेनिक रेफ्रिजरांट तो इन औरगेनिक क्या है कि इन औरगेनिक एक ऐसा रेफ्रिजरांट है जो कि कारवन एटम को नहीं रखता है जिसके पास कारवन एटम नहीं होते हैं तो ऐसे रेफ्रिजरांट को हम लोग इन औरगेनिक रेफ्रिजरांट कहते हैं इसमें क् देखना है दोज रेफ्रीजरांट फिच डज नॉट हैव कारवन एटम जिसके पास कारवन एटम नहीं होता है उसे हम लोग इन औरगेनिक रेफ्रीजरांट कहते हैं इसका एक्जामपल में देख लेंगे CO2 आप कह सकते हैं कि इसमें तो कारवन एटम है लेकिन इसको एक्जेप्शन में रखा गया है इसको एक्जेप्शन में रखा गया है NH3 देखिए इसमें carbon atom नहीं है, SO2 carbon atom नहीं है, H2O carbon atom नहीं है, ETC, तो इतना हम primary represent में पढ़े, 4 tabs, और अब देखेंगे हम secondary represent, primary पढ़ लिए, primary के tabs पढ़ लिए, अब देखेंगे secondary represent, ये ज्यादतर 6 marks में आपको पूछे जाएंगे, short answer tap में बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन 6 marks में पूछे जाएंगे, जो कि बढ़ा ही आसान है, और आप आसानी से इसमें 6 में 6 marks ला सकते हैं, इतना लिख कर, जो कि simple simple definition है इसका, याद करने भी ज़्यादा कटनाईया नहीं होगी, अगर आप लोग समझ गये होंगे, तो आ क्यों है, जो कि refrigeration के process में है, जो कि directly participate करता है, लेकिन secondary refrigerant में क्या होता है, क्यों refrigeration के process में directly participate नहीं करता है, उससे क्या किया जाता है, पहले रेफ्रिजरांट को, primary refrigerant की मदद से, उससे convert किया जाता है, क्या किया जाता है, convert किया जाता है, तब जाके वो refrigeration के process में participate करता है, तो ही लिखा है, यहाँ पर, those refrigerants which is not directly participate in process of refrigeration, which is not directly participate in process of refrigeration, it first converted as refrigerant by the help of primary refrigerant, primary refrigerant के help से वो क्या करता है, पहले रेफ्रिजरांट में convert होता है, उसके बाद वो क्या करता है, रेफ्रिजरेशन के process में participate करता है, उससे हम लोग secondary रेफ्रिजरांट करते है, एज कॉल्ड, secondary रेफ्रिजरांट, इसका एजामपल, गलाइकोल, ब्राइन सॉलूशन, एटीज, आसा करता हूं को, की रेफ्रिजरांट आपको बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ गया होगा, तो आप लोग इसे अच्छे से तयारी करें, यह हमारा चौठा वीडियो था, और भी वीडियो आएंगे लगतार, चैनल के साथ बिल्कुल बने रहें, चैनल को subscribe कर लें, नोटिफिकेशन को on कर लें, ताकि एक भी वीडियो मीस ना हो, कि वीडियो लगतार आते रहेंगे, जब तक आपका एक्जाम है, जब तक एक्जाम खत्म ना हो जाए, और वीडियो सारा का सारा प्रसन बड़ा ही important होगा, एक्जाम point of view से आने के chances, जिसका ज़्यादा रहे हैं इस चैनल के माद्यम से, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को अवस्य से शेयर करें, ताकि उनको भी इसका लाव मिल सके, और वीडियो को देखने के लिए, थैंक्यू, धन्यवाद